और एक बड़ी खबर इस बीच आपको बता दें, दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्षा swati maliwal की कार पर हमला करने वाला शख्स गिरफ्तार कर लिया गया है। आरोपी को दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार किया है। तो ये बड़ी खबर इस बीच आपको बता दें, swati maliwal के घर में आपको बता दें उनकी कार पर यह हमला किया गया था। हालाँकि शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया है। और हमारी सहयोगी इला इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और ज्यादा जानकारी लेकर। इला, पिछले कुछ दिनों से देखें तो किस तरीके से social media पर भी इन्हें धमकी दी गई थी swati maliwal को, और आज जो उनकी कार पर तोड़फोड़ की गई है, अगर मैं गलत नहीं तो कार उनके घर के भीतर खड़ी थी जिसमें तोड़फोड़ की गई है इला, और शख्स को हालाँकि गिरफ्तार कर लिया गया है।
जी बिल्कुल श्वेता, आपने बिल्कुल सही कहा कि अभी कुछ ही दिन पहले swati maliwal को सब तमाम जो social media है उन पर थ्रेट्स मिले थे, जिनमें उनके रेप तक कर देने की बातें लोगों ने कही थी। और गंभीर बात तो ये है कि जो दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष है swati maliwal, उनका जब ये हाल है तो आप सोचिए कि महिला सुरक्षा का राजधानी दिल्ली में क्या हाल है, ये इसको तमाम तरीके से दर्शाता है। और अगर बात करी जाए तो आज सुबह की ये घटना है जब swati maliwal का ये कहना है कि उनके घर पर जो उनकी कार खड़ी थी उस पर हमला हुआ और इस हमलावर ने कार को तोड़ा है। पर अच्छी बात तो ये है कि उसमें कोई मौजूद नहीं था उस समय और किसी को किसी तरह का नुकसान नहीं पहुंचा, बस कार को नुकसान हुआ है, जिसके फ़ोटोज़ भी उन्होंने जारी करे हैं, जिसके बाद दिल्ली पुलिस ने उस हमलावर को गिरफ्तार भी कर लिया है। लेकिन इसी तमाम चीज़ों के बीच में जो मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, उन्होंने भी सवाल सीधे खड़े कर दिए हैं एलजी और दिल्ली पुलिस पर। उनका कहना है कि आखिर दिल्ली पुलिस में जब दिल्ली की महिला जो अध्यक्ष हैं वो ही सुरक्षित नहीं है तो ऐसे में और महिलाओं की सुरक्षा पर सवाल खड़े होते हैं। और अभी कुछ ही दिन पहले जो swati maliwal ने ट्वीट किया था, उन्होंने साथ ही साथ जो यूनियन मिनिस्टर अनुराग ठाकुर, उनको भी एक पत्र लिखा था जिसमें उन्होंने ये कहा था कि साजिद खान को एक रियलिटी शो के बाहर किया जाना चाहिए, क्योंकि तमाम तरह के जो उन पे मी टू के आरोप हैं वो काफ़ी गंभीर हैं और करीब दस महिलाओं ने उन पर ये आरोप लगाए हैं, जिसके बाद उनको ट्विटर पर ख़ास तौर पर धमकियां मिलने लगी, तमाम तरह की ये धमकियां मिलने लगी। सवाल ये भी उठता है जब ये धमकियां मिल रही थी और दिल्ली पुलिस को इस बात की सूचना थी तो ऐसे में उनको सुरक्षा क्यों नहीं प्रदान करी गई, एक सवाल तो ये भी उठता है। और तमाम सवाल महिला सुरक्षा को जो जुड़े हुए हैं वो राजधानी दिल्ली में खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं। जी श्वेता।
जी इला, हमारे साथ बने रहिए। एक और खबर।